हेलो फ्रेंट्स मैं अनामेका इस चानल की होस्ट और आपकी दोस्त आज हाजिर हूँ एक नहीं रेसीपिक के साथ आज हमने ने लिया है फुल गोभी आलू बीन्स और मटर इन सारी चीजों को अच्छे से काटके दोखे थोड़ा सा बॉयल करने के लिए रखा है पर हम इसको बॉयल नहीं करेंगे जस्ट ब्लांच करेंगे और इसका पानी दोके निकाल देंगे उसके बाद मैं आपको बताती हूँ इसको पहले हम पानी से चान लेते हैं और इसके बाद मैंने इसको ठंडे पानी से दोबी लिया था उसके बाद हमने एक फ्रेश कड़ाई में थोड अब देख सकते हैं यह रेडिश बुल्डन ब्राउन टाइप हो चुके हैं अब बीन और मटर को भी साथ में डालेंगे क्योंकि इसको पहले से डालेंगे तो जो बीन से ज्यादा फ्राई होके बिल्कुल सुखा सुखा ड्राई हो जाएगा तो अच्छा नहीं लगेगा जस्ट हलका से करना है क्योंकि माटर और बीन्स को जा फ्राई होने में ज्यादा टाइम निलगता थोड़ा सा सौते करके ही इसको बस निकाल के रख लेंगे, यह फ्राई हो चुका है लगबग लगबग, आप देख सकते हैं, चलिए इन सारी चीजों को, अब हम कटोरी में निकाल लेते हैं, यह मैंने कटोरी में निकाल लिया, थोड़ा सा तेल डाला है, अगर बज गया तो उसी तेल में बना लीजे अधरवाइज एक चमश, दो चमश तेल डाल दीजे, उसमें हींग डाला है, थोड़ा सा साबुत जीरा डाला है, और यह प्यास, भारी कटा हुआ, इसको थोड़ा सा भुन लेंगे, और यह अधरक लेसून, थोड़ा सा प्यास और हरी मेर्च का पेस्ट, इन सारी चीजों को मिला की अच्छे से, फ्राइ कर लेते हैं थोड़ा देर, एक से दो मिनिट, उसके बाद इसमें हम टमाटर डालेंगे, और यह है धनिया पाउडर, यह हल्दी, कश्मीरी लाल मेर्च पाउडर, यह है नामार्क, पेस्ट के साब से, इसको भी थोड़ा सा भून लेते हैं, और मसाले जल ना जाएं, इसलिए हम थोड़ा सा इसमें पानी भी आड़ कर सकते हैं, और यह है गरब मसाला, अगर आपको लगे, कि जलने वाला है, या ड्राई हो गया ज्यादा, तो थोड़ा सा पानी डाल दीजिए, इससे मसाले अच्छे से भूनेंगे भी, और आपके म तो मैंने सब फ्राई की हुए वेजीज को इसके साथ डाल के, अच्छे से मसाले को कोट कर लिया है, ज्यास का फ्लेम खम कर देते हैं, थोड़ा सा इसी में ऐसी चलाते रहें, और अब इसमें हम पानी डाल देंगे, थोड़ा सा गरम पानी आड़ कीजिएगा, पेस्ट बह और इसको हम अच्छे से चला के थोड़ा दर ढग देंगे, क्योंकि हमने इसमें बॉइल नहीं किया था इस सारी चीजों को, जस्ट ब्लांच किया था, थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, इसलिए और इसका फ्लेम कम कर देंगे, थोड़ा दर चेक कर लेते हैं, पक गया या न पसंद है तो उसको थोड़ा सा ड्राइ कर दीजेगा, और अगर आपको रस्चेदार पसंद है तो ऐसे ही, और इसके साथ मैंने ड्राइ रोस्टेड जीरा और सूखी लाल मिर्च का पाउडर भी डाला है, फोड़ा सा शक्कर डाला है, यह बालन्स करने के लिए, अगर पसंद आई हो, तो मुझे लाइक, शियर, सब्सक्राइब जरू कर दीजेगा, और मेरे चानल को हमेशा ऐसे ही यूँ ही सपोर्ट करते रहिए, आशा करती हो, आप सभी अच्छे होंगे, चलिए यह है फाइनल डिश, आज के लिए बाई बाई, टेक केर,